श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने साल के आखिरी दिन यानी आखिरी शनिवार को यह उपाय करने के लिए पुण्य श्री शिव महापुराण कथा मालेगांव में अपने भक्तों को कहा है और कहा है, निवेदन करता हूँ, अगर आप यह उपाय कर लेते हैं तो आपके जीवन में धन व वैभव की कभी कमी नहीं होंगी। तो दोस्तों जान लेते हैं कि क्या है उपाय। दोस्तों मेरा आपसे निवेदन है कि अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और अगर आपको यह वीडियो थोड़ा भी पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। तो दोस्तों जान लेते हैं कि पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने शनिवार के दिन क्या उपाय करने के लिए अपने भक्तों को कहा है। दोस्तों पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने शनिवार के दिन एक लोटा जल तैयार करने के लिए कहा है और इस लोटे में जो जल रहेगा वह घर का ही रहना चाहिए। और दोस्तों इस लोटे में आपको काली तिल के कुछ दाने डाल लेना है और यह सब तैयार करके आपको सीधे पहुंच जाना है शिव जी के मंदिर। और दोस्तों ध्यान रहे, बस यह दो गलती आपको मंदिर पहुंच के नहीं करना है। जिस तरह से आप हर रोज़ एक लोटा जल चढ़ाते हैं, आपको वैसे इस जल को बिल्कुल नहीं चढ़ाना है। आपको ना ही इसे गणेश जी के स्थान पर चढ़ाना है, ना ही कार्तिकी जी के स्थान पर चढ़ाना है, ना ही माता अशोक सुंदरी जी के स्थान पर चढ़ाना है और ना ही पार्वती जी के हस्त कमल पे चढ़ाना है। इसे सिर्फ आपको शिवलिंग यानी शिव भगवान पे ही इसे चढ़ाना है। दोस्तों ध्यान रहे, पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने अपने भक्तों को यह भी समझाते हुए कहा है कि जब भी आप जल चढ़ाते हो तो वह जो जल आप इतने ऊपर से चढ़ाते हो कि उसके जो छींटे रहते हैं वह हमारे पैर पे टच होते हैं। तो अपने भक्तों को यह समझाते हुए कहा है कि जब भी आप शिवलिंग पे जल चढ़ाते हो तो इतने नीचे से चढ़ाना चाहिए कि वह हमारे पैर पे उसके छींटे ना उछले। और दोस्तों यह भी कहा है पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने कि जब भी आप जल चढ़ा रहे हो तो वह जो जल की धारा है वह नहीं टूटनी चाहिए। और जल चढ़ाते हुए आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करना है और अपने मन में जो भी आपकी मनोकामना है, जो भी आपने कामना करी है, वह आपके मन में आपको बोलते रहना है और आशीर्वाद की कामना करना है। काले तिल की महत्ता को बताते हुए पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने यह कहा है कि जो आपने जल में काले तिल डाले हैं उससे क्या होगा। काले तिल शिव जी पर चढ़ाने से आपके घर की जो निर्धनता है, दरिद्रता है, वह धीरे धीरे खत्म होने लगती है। आपके घर के भौतिक संपत्ति की जो बढ़ोतरी धन रहते हैं वह तेज़ी से बढ़ने लगते हैं, यानी आपके घर में धन के आने के रास्ते खुलने लगते हैं और कहीं ना कहीं से आपके घर में माँ लक्ष्मी की आने का रास्ता बन ही जाता है। और पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने यह भी कहा है कि ऐसा करने से, यानी इस तरीके से जल चढ़ाने से आपके जीवन में अगर आपके जीवन में अगर शनि का प्रभाव चल रहा है तो वह भी धीरे धीरे खत्म होने लगता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।